अपराधी पूरी तरह बेखौफ हो चुके हैं, पुलिस का डर उनको नहीं है। इस वक्त हम पटना के शास्त्री नगर थाना इलाके के पटेल नगर में खड़े हैं। हमारे ठीक सामने ऊर्जा ऑडिटोरियम है। यहीं पर आ, कल रात साढ़े बारह बजे एक बड़ी घटना हुई है। ऊर्जा ऑडिटोरियम के गेट नंबर दो के ठीक सामने जो है अपराधियों ने बड़ी घटना को अंजाम दिया है। इस वक्त हम ग्राउंड जीरो पे मौजूद हैं और आपको पहले हम सबूत दिखाते हैं। ये देखिए, इसी सड़क पे बिल्कुल हमारे ठीक सामने यहाँ पे घटना हुई है। खून जो ब्लड है वो ज़मीन पर साफ नज़र आ रहा है, खून के छींटे हैं। आप देखिए, शीशा भी टूटा हुआ है, उसके छोटे-छोटे टुकड़े नज़र आ रहे हैं, लेकिन ब्लड यहाँ पे गिरा हुआ है, वो अपने आप में सबूत है। दरअसल मीरा कुमारी हैं, महिला है, बोरिंग रोड में हॉस्टल चलाती हैं। रात में वह अपने कुछ स्टाफ के साथ इसी रास्ते से लौट रही थी। एक बाइक और एक स्कूटी था उनके साथ। तो जो कुछ अपराधी हैं, एक बाइक पे तीन अपराधी थे, उन्होंने उनकी चेन लूटने की कोशिश की, चेन को लूटा। उस दौरान उनके स्टाफ ने विरोध किया तो अपराधियों ने उनके तीन स्टाफ और साथ में एक और लेडी स्टाफ को गोली मार दी। अपराधियों ने कुल यहाँ पे चार लोगों को गोली मारी है। चारों जो है पटना के एक निजी अस्पताल में भर्ती हैं। अपराधी जो है घटना को अंजाम देकर फरार हो गए। पुलिस अब तक जो है उनको गिरफ्तार नहीं कर पाई है। पटना में इस तरह की बड़ी घटनाएं अब लगातार हो रही हैं। ताज़ा मामला कल रात साढ़े बारह बजे का है। आप देखिए यहाँ पे जो ब्लड है वो ज़मीन पर गिरा पड़ा है, शीशा भी टूटा पड़ा है। तो अपराधी जो है चेन छीनने की कोशिश कर रहे थे, उस दौरान जो है स्टाफ की तरफ से विरोध किया गया, जिसके जवाब में अपराधियों ने चार लोगों को गोली मारी है, जिसमें तीन मेल स्टाफ हैं और एक फीमेल स्टाफ जो है वो घायल हुई हैं। खतरे से वो बाहर बताई जा रही हैं, लेकिन अपराधी गोली मारे और यहाँ से वो फरार हो गए। एक बड़ी बात यह है कि उस समय यहाँ पर जो पुलिस की टीम है पेट्रोलिंग करते नज़र नहीं आ रही थी, ऐसा पीड़ित का कहना है। और आपको बता दें कि ये पटना का बहुत वीआईपी इलाका है। इस तरह की जो बड़ी घटनाएं अब यहाँ पर भी हो रही हैं, दिन दहाड़े रात में भी। पुलिस कह रही है कि तीन लोगों का गोली मारी गई है, चेन छीनने की कोशिश किया गया, लेकिन चेन जो अपराधी हैं वो छीन नहीं पाए। जबकि पीड़ित का कहना है कि चार लोगों को गोली मारी गई और मेरा जो चेन है वो भी लूट कर अपराधी ले गए। तो कहीं ना कहीं अब पुलिस प्रशासन के बात पर भी जो है अब सवाल उठ रहे हैं। अब बड़ा सवाल ये भी है कि आखिर वो गोली चलाने वाले अपराधी कब पुलिस के गिरफ्त में आएंगे। कैमरा पर्सन विशाल राय के साथ शशांक कुमार, ABP news, Patna.